Hey everyone, how you all. So कैसे हो आप लोग? सो जिस बुक की हम बात कर रहे हैं उस बुक का नाम है It starts with us और ये बुक लिखी है Colleen Hoover ने। सो लास्ट वीडियो हमने देखी थी वीडियो नंबर सेवन। अब यहाँ से शुरुआत होती है वीडियो नंबर एट की और ये है बुक में chapter number eight Lily. So video शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, जिन लोगों ने मुझे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से फॉलो नहीं करा, अगर आप चाहो तो मुझे वहाँ फॉलो कर सकते हो, उन सबके लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। और बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं जो वीडियो देखते हो तो बस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। आपसे रिक्वेस्ट है आप भी प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप भी वीडियो से रेगुलरली अपडेटेड रहें। अब लगभग ना रात के साढ़े नौ बज रहे होते हैं और अभी तक Lily के पास कोई भी मिस कॉल नहीं आई होती है। जो एमरसन थी ना उसको डेढ़ घंटा हो चुका था सोए हुए और जनरली ना वो सो जाती थी टाइम से और सुबह छः बजे उठ जाती थी। और जो Lily थी ना वो रात को दस बजे सोया करती थी क्योंकि उसको एटलीस्ट आठ घंटे की नींद तो भैया चाहिए ही चाहिए, अदरवाइज़ अगले दिन ना वो ज़ॉम्बी की तरह बिहेव करती थी। और अगर Atlas ने उसको दस बजे से पहले कॉल नहीं करा तो Lily को लगता है ना कि मुझे नींद आएगी भी या नहीं आएगी मुझे नहीं पता। और Lily को ये लगता है ना कि मैं कितनी बार Atlas को माफ़ी मांगूँ, सत्तर बार तो माफ़ी मांगनी पड़ेगी कि मैंने आज उसको अलमारी में छुपाया। अब जो Lily थी ना वो बाथरूम में जाती है ताकि वो वही अपना जो नाइट का स्किन केयर होता है ना वो कर सके, और वो ना अपना फ़ोन साथ में लेके गई थी। और दोपहर में जब से Atlas ने उसको कहा था ना कि वो फ़ोन करेगा, तब से जो Lily है ना वो हर जगह फ़ोन साथ में लेके घूम रही थी। और जो Lily थी ना वो सोचती है यार मुझे ना क्लैरिफाई करना चाहिए था कि रात का मतलब क्या होता है, क्या पता Atlas के लिए रात का मतलब होता हो रात के ग्यारह बजे, लेकिन मेरे लिए वो चीज़ हो आठ बजे, क्योंकि हम दोनों ना पूरी अलग तरीके से दुनिया जीते हैं, एक रात एक दिन ऐसा वाला हिसाब है। क्योंकि जो Atlas है वो एक शेफ़ है और वो देर रात तक काम करता है, और जबकि मैं तो शाम को सात बजे तक अपने पजामा में आ चुकी होती हूँ भैया अपने घर में। अब इतने में क्या होता है, जो उसका फ़ोन होता है ना वो आवाज़ करता है, लेकिन ये रिंगटोन नहीं होती, ये होता है कि भैया कोई ना उसको Video call कर रहा है फेस टाइम पे। फेस टाइम एक ऐप है जिसके थ्रू लोग Video call करते हैं अमेरिका में। अब जो Lily है ना वो मन में सोचती है प्लीज़ Atlas ये तुम मत होना, प्लीज़ Atlas तुम ये नहीं होना, क्योंकि मैं अभी Video call के लिए प्रिपेयर नहीं हूँ। और Lily ने ना उसी वक्त स्क्रब लगाया होता है चेहरे पे, और जब वो फ़ोन को देखती है ना तो भैया उसको पता चल चुका था ये तो Atlas ही था। अब जो Lily है ना वो क्या करती है, फ़ोन को उठा लेती है, उसकी कॉल जो आ रही होती है उसको उठाती है, फ़ोन साइड में कर देती है ताकि वो उसको देख ना सके। और वो फटाफट ना जो भी वो क्लीन कर रही होती है स्क्रब से वो फटाफट कर देती है ताकि भाई जल्दी से मैं साफ़ सुथरा कर लूँ। अब जो Lily है ना वो कहती है तुमने मुझसे कहा था कि तुम कॉल करोगे, तुमने ये नहीं कहा था तुम Video call करोगे। अब जो Atlas है ना वो उधर से हंसता है, कहता है ना मैं तुम्हें देख नहीं पा रहा हूँ यार। अब जो Lily है ना वो कहती है हाँ क्योंकि मैं ना इस वक्त अपना चेहरा दे रही हूँ ताकि मैं तैयार होकर आराम से लेट सकूँ और तुम्हें मुझे देखने की ज़रूरत नहीं है। अब जो Atlas है वो कहता है हाँ मुझे ज़रूरत है यार Lily. और जो Atlas की आवाज़ होती है ना वो Lily को बहुत अच्छा फील कराती है। जो Lily है ना वो कैमरा अपनी तरफ करती है। और जब Atlas Lily को देखता है ना, जो Lily के एक्सप्रेशन होते हैं वो कहते हैं भाई मैं तुमसे पहले ही बोला था मैं ऐसी दिख रही हूँ। जो Lily के बाल होते हैं ना गीले, वो तौलिए में लिपटे हुए होते हैं, और Lily ने ना नाइट गाउन पहन रखा होता है जो कि उसकी दादी माँ के ज़माने का होगा, और वो ना उसको देख रहा होता है। और जो Lily का चेहरा होता है ना उस पर ग्रीन कलर का ना झाग झाग होते हैं क्योंकि उसने स्क्रब लगाया था। अब जो Atlas है ना वो स्माइल कर रहा था, बहुत ही ज़्यादा सेक्सी लग रहा था, और वो ना अपने बेड पे लेटा हुआ था, उसने वाइट कलर की शर्ट पहन रखी थी, और जो उसका बेड का पीछे टिकने के लिए होता है ना वो बिल्कुल ब्लैक कलर का वुडन हेडबोर्ड था। और Lily ने उसके घर में गई थी एक बार, लेकिन ना कभी भी Atlas के बेडरूम में नहीं गई थी। और जो उसकी दीवारें थी ना Atlas के बेडरूम की वो ब्लू थी, जैसे कि डेनिम होती है वैसी कलर की। अब जो Atlas होता है वो कहता है ये मेरा सबसे अच्छा डिसीजन था तुम्हें Video call करने का। अब जो Lily होती है ना वो अपना फ़ोन साइड में रखती है, फटाफट अपना चेहरा वहरा धुलती है और कहती है ना आज लंच के लिए बहुत बहुत शुक्रिया यार।
अब जो Lily थी ना वो उसको ज़्यादा तो उसकी तारीफ़ नहीं करना चाहती, क्योंकि भैया वो जो सबने पास्ता आज दोपहर में खाया था ना वो दुनिया का सबसे अच्छा पास्ता था जो उसने आज खाया था, जबकि वो पास्ता उसने दो घंटे बाद खाया था जब Atlas लेके आया था उसके बाद, क्योंकि उसको लंच करने का टाइम ही नहीं था। अब जो Atlas होता है ना वो कहता है तुम्हें अच्छा लगा, why you are avoiding my pasta. अब जो Lily है ना वो कहती है तुम्हें पता है यार वो कितना अच्छा था। और ये कहने के बाद Lily ना फटाफट अपना काम वाम करती है, आराम से बिस्तर पर जाती है, तकिए के बगल में लेट जाती है, अपना फ़ोन साइड में रखती है और कहती है ना कि तुम्हारा दिन कैसा रहा। अब जो Atlas होता है कहता है मेरा दिन ठीक था यार। और ये चीज़ ना उसने बड़े अच्छे से नहीं बोली होती कि मेरा दिन ठीक रहा, बड़े ऐसी नॉर्मली कही होती है। अब जो Lily है ना उसको देखती है और कहीं ना कहीं Lily को पता चल चुका था कभी मुझे ना इसकी बात का विश्वास नहीं आ रहा, कुछ तो गड़बड़ी है। अब जो Atlas है ना वो पहले तो कुछ देर फ़ोन को देखता है और फिर कहता है ना ये कुछ वो वक्त है Lily जब मैं थोड़ा अभी ठीक नहीं चल रही चीज़ें, बट हाँ चीज़ें ठीक हो जाएंगी। अब ये कहने के बाद जो Atlas होता है ना वो उसको देख के स्माइल करता है, जो Lily है ना वो भी उसको देख के स्माइल करती है। और Lily मन में सोचती है ना कि ये वो वक्त है अगर मैं Atlas को सिर्फ देखती रहूँ और Atlas जी मुझसे कुछ ना बोले ना तो हम लोग ऐसे ही एक दूसरे को देख सकते हैं घंटों तक। अब जो Lily है वो कहती है तुम्हारे नए वाले रेस्टोरेंट का नाम क्या था। अब Lily ने उससे ये चीज़ जान पूछ के पूछी होती है क्योंकि उसको ऑलरेडी Lily को उसको नए वाले रेस्टोरेंट का नाम पता है, उसने गूगल कर लिया था। अब जो Atlas होता है ना कहता है कॉरिगन्स। अब जो Lily है कहती है ये वैसे ही खाना देता है ना जैसे बिप्स में मिलता है। अब जो Atlas है ना वो कहता है हाँ कुछ उसी तरीके का, आप बैठ के आराम से खा पी सकते हो, लेकिन जो इस बार मेन्यू है ना वो थोड़ा इटालियन इंस्पायर्ड है। और Atlas ना आराम से फ़ोन पे लेट के उसको देख रहा होता है और ये ना ऐसा लग रहा होता है जैसे ये लोग फिर से वापस एक ना टीन एज में आ गए हों और एक दोनों से ना Video call कर रहे हों। अब जो Atlas है ना वो कहता है मैं उसके बारे में बात नहीं करना चाहता यार, मुझे बताओ तुम कैसी हो, तुम्हारा फूलों का बिजनेस कैसा चल रहा है, तुम्हारी बेटी कैसी है। अब जो Lily ने कहती है तुमने एक बार में ना बहुत सारे सवाल पूछ लिए। अब जो Atlas होता है ना कहता है मेरे पास इससे भी ज़्यादा सवाल है, अभी फ़िलहाल इसी से शुरुआत करते हैं। अब जो Lily ने कहती है हाँ अच्छा ठीक है, वेल काम अच्छा चल रहा है और मैं ना बहुत बार थक जाती हूँ, शायद क्योंकि इसीलिए क्योंकि भाई मैं एक सिंगल मदर हूँ और उसके बाद मैं एक बिज़नेस भी चलाती हूँ, तो उसकी वजह से ना मुझे बहुत ज़्यादा थकान हो जाती है। अब जो Atlas है ना वो कहता है लेकिन तुम थको भी तो नहीं लगती हो। अब जो Lily है ना वो हंसती है, कहती है अच्छा मजाक था। अब जो Atlas है वो कहता है और एमरसन एक साल की कब हो रही है। अब जो Lily है ना वो कहती है इसी ग्यारह को, और मुझे तो ऐसा लगता है ना कि मैं रो दूंगी यार कि एक साल कितना जल्दी बीत गया ना। अब जो Atlas होता है वो कहता है कि मैं तुम्हें बता भी नहीं सकता वो तुम्हारी तरह ना कितना ज़्यादा दिखती है। अब जो Lily कहती है तुम्हें ऐसा लगता है। अब जो Atlas है ना कहता है हाँ, और फूलों की दुकान कैसी चल रही है, तुम खुश तो हो ना वहाँ पे। अब जो Lily होती है ना अपना सर यहाँ से वहाँ हिलाती है, थोड़ा ना ऐसा सैड सा मुँह बनाती है, कहती है ठीक ही चल रही है। अब जो Atlas होता है कहता है खाली ठीक। अब जो Lily है कहती है मुझे नहीं पता यार, मुझे ऐसा लगता है ना कि शायद मैं थक गई हूँ या फिर मैं इन सारी चीज़ों से ही थक गई हूँ, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं यार। मैं इतनी मेहनत करती हूँ फूलों की दुकान पे, लेकिन जो रिटर्न आता है ना वो बहुत ज़्यादा नहीं आता। मैं चीज़ से प्राउड हूँ कि मेरी दुकान है, मैं बहुत अच्छा बिजनेस कर रही हूँ, लेकिन कभी कभी ऐसा लगता है ना कि मुझे एक फैक्ट्री में काम करना चाहिए कि भाई काम करो और घर आ जाओ, कोई टेंशन नहीं। अब जो Atlas होता है कहता है मैं समझ सकता हूँ यार, वो जो आइडिया होता है ना कि आप घर जाओ और काम के बारे में बिल्कुल भी ना सोचो, वो बहुत ही अच्छा होता है। अब जो Lily है ना उससे कहती है तुम बोर नहीं होते क्या खाना बनाते बनाते जब तुम शेफ़ की तरह काम करते हो। अब जो Atlas होता है कहता है यार बोर होता हूँ मैं, बहुत बोर हो जाता हूँ, तभी तो मैंने कॉरिगन्स खोला। और एक बात सच बताऊँ ना, मैंने कॉरिगन्स खोला ही इसलिए ताकि मैं वहाँ पे शेफ़ का काम ना करूँ, मैं मालिक की तरह वहाँ पे काम करूँ और कुछ ही दिन कुछ ही रातों को मैं कभी कभी काहे काम कर लिया करूँ बस, और कुछ भी नहीं, क्योंकि मेरा ज़्यादा टाइम ना ये बिज़नेस को रन करने में ही चला जाता है।
अब जो Lily है उससे पूछती है तुम भी बहुत देर रात तक काम करते होगे ना? अब जो Atlas होता है कहता है हाँ यार, लेकिन ऐसा नहीं है, अगर मेरी डेट नाइट होगी तो मैं उस दिन काम नहीं करूँगा। अब ये सुनते ही ना जो Lily है वो हंस पड़ती है और ये चीज़ ना Lily को पता चल चुका था कि ये बोल क्या रही है। जो Lily है ना वो थोड़ा शर्माने भी लगती है और जो Lily उससे कहती है तुम मुझसे डेट के लिए पूछ रहे हो? अब जो Atlas है वो कहता है हाँ, क्या तुम हाँ कह रही हो? अब जो Lily कहती है हाँ, अगर तुम चाहते हो तो मैं रात को अपना टाइम फ्री कर सकती हूँ। अब ये सुनते ही ना ये दोनों स्माइल कर रहे होते हैं। जो Atlas होता है ना वो कुछ बोलने वाला होता है, ऐसा बोलने वाला होता है ना कि भाई अब कुछ चीज़ें आने वाली है। अब Atlas कहता है ना मैं तुमसे एक डिफिकल्ट सवाल पूछूँ? अब जो Lily कहती है हाँ पूछो। अब जो Atlas है ना उसे कहता है कि आज तुमने बोला था कि तुम्हारी जो ज़िंदगी है ना वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, ये हमारे बारे में है या फिर किस चीज़ से रिलेटेड बारे में है या फिर कुछ रायले के साथ इशू है, क्या चीज़ है? अब जो Lily ना वो थोड़ा सा झिझकती है पहले तो आंसर देने में, कहती है हाँ। अब जो Atlas है ना वो कहता है क्यों? अब जो Lily ना वो कहती है कि वो तुम्हें ना पसंद नहीं करता। अब जो Atlas है वो कहता है खाली मुझे ही पसंद नहीं करता या वो किसी भी लड़के को पसंद नहीं करेगा जिसको तुम डेट करोगी? अब जो Lily है ना वो कहती है स्पेसिफिकली तुम्हें यार। अब जो Atlas है वो कहता है क्यों यार, मेरी उससे लड़ाई हो गई थी रेस्टोरेंट में इसीलिए। अब जो Lily है ना वो उससे कहती है बहुत सारी चीज़ों की वजह से, और ना उसको देख रही होती है और कहती है ना वो सारी लड़ाई की जड़ ना वो समझता है कि तुम ही हो। अब जो Atlas होता है ना वो बिल्कुल कंफ्यूज होता है कि मतलब ये क्या हुआ यार। अब जो Lily है ना उसको समझाना शुरू करती है, कहती है तुम्हें याद है जब हम बचपन में छोटे थे मैं ना जर्नल लिखा करती थी। अब जो Atlas ने कहता है हाँ मुझे याद है यार, तुमने मुझे कभी वो पढ़ने नहीं दिया। अब जो Lily ने कहती है हाँ, जो रायले था ना उसको वो जर्नल मिल गई, उसने वो जर्नल पढ़ ली और वो जर्नल पढ़ने के बाद उसको बहुत गलत फील हुआ और उसको ये लग रहा था कि सब कुछ तुम्हारी वजह से हुआ है। अब जो Atlas है कहता है Lily हम उस वक्त बच्चे थे यार। अब जो Lily ने कहती है भैया जो जलन होती है ना वो कभी भी एक्सपायरी डेट के साथ नहीं आती। अब जो Atlas होता है ना वो बिल्कुल एकदम शांत हो जाता है, उसको देख रहा होता है ऐसे कि जैसे बड़ा फ्रस्ट्रेट हो। अब जो Atlas है ना वो कहता है मुझे इस चीज़ से बड़ी नफरत है यार कि तुम बहुत ज़्यादा परेशान में आ जाती हो, वो भी उसकी वजह से, जो कि चीज़ कभी हुई भी नहीं यार, लेकिन मैं समझ सकता हूँ कि ऐसी सिचुएशन में रहना कैसा होता है। और वेल हम लोग ना अब एक स्टेप एक ही टाइम में लेंगे, ठीक है। अब जो Lily होती है कहती है हाँ बहुत ही स्लो कदम उठाएंगे हम एक वक्त में। अब जो Atlas होता है कहता है पक्का डील हो गई, स्लो स्लो कदम। और जो Atlas होता है ना वो अपनी तकिया को एडजस्ट करता है और कहता है ना मैं हमेशा सोचा करता था तुम जर्नल में लिखती क्या हो, अगर ये मेरे बारे में है तो तुम लिखती क्या होगी मेरे बारे में। अब जो Lily है कहती है मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ लिखा करती थी। अब जो Atlas सब पूछता है क्या तुम्हारे पास अभी भी वो हैं? अब जो Lily है ना वो कहती है हाँ वो मेरे क्लोजेट में रखे हुए हैं बॉक्स में। अब जो Atlas होता है एकदम से खड़ा हो जाता है, कहता है प्लीज़ यार मेरे लिए कुछ पढ़ो ना। अब जो Lily है ना कहती है नहीं नहीं भगवान मैं नहीं पढ़ने वाली। अब जो Atlas होता है कहता है प्लीज़ Lily. अब जो Atlas होता है ना वो बड़ा ज़्यादा मतलब एक्साइटेड लग रहा होता है, होपफुल भी लग रहा होता है कि भाई ये पढ़ेगी कुछ, लेकिन जो Lily है ना वो सोचती है कि यार मैं नहीं पढ़ने वाली, वो भी ऐसे फेस टू फेस इसको बात करके। और जो Lily है ना उसका चेहरा लाल हो जाता है। जो Atlas होता है ना फिर से कहता है प्लीज़ यार। अब जो Lily है ना वो अपने हाथ से अपना चेहरा कवर कर लेती है, कहती है ना तुम मुझसे इतनी रिक्वेस्ट मत करो यार। अब जो Atlas होता है कहता है Lily मैं बचपन से जानना चाहता था यार कि तुम मेरे बारे में क्या लिखती हो, बस एक पैराग्राफ यार, बस एक, क्या तुम मुझे इतना नहीं कर सकती मेरे लिए? अब जो Lily है ना मन में सोचती है कि यार मैं इसको ना कैसे कह सकती हूँ। वो अपना फ़ोन साइड में रखती है, कहती है मुझे दो मिनट दो, फटाफट अपने क्लोजेट में जा, जाती है और अपनी डायरी लेके ना आ जाती है। और वो कोशिश कर रही होती है कि वो क्या पढ़े ताकि भाई उसको ना ज़्यादा एम्बेरसमेंट ना हो। और फिर वो आती है ना कहती है क्या चाहते हो तुम कि मैं तुम्हारे लिए पढ़ूँ, मैं तुम्हें बताऊँ कि हमारी फर्स्ट किसके बारे में। अब जो Atlas होता है कहता है नहीं याद है हम लोग बहुत स्लो स्लो कदम रखेंगे, कुछ ऐसा बताओ ना, कुछ स्टार्टिंग से बता दो चलो।
अब Lily ना वो सोचती है तो बहुत ईजी रहने वाला है। वो क्या करती है, फटाफट अपनी जर्नल खोलती है और उसको पता चल चुका था कि उसको कौन सा पैराग्राफ पढ़ना है ताकि ना उसको ज़्यादा शर्मिंदा ना होना पड़े यहाँ पे। और फिर Lily कहती है ना, तुम्हें याद है जब पहली बार मैं रोते रोते तुम्हारे पास आई थी, जब मेरे माता पिता की लड़ाई हुई थी? अब जो Atlas होता है कहता है हाँ मुझे याद है। अब जो Lily है ना कहती है तैयार हो जाओ यार, अब मेरी बहुत बेइज्जती होने वाली है। अब जो Atlas होता है कहता है अरे Lily ये मैं हूँ, ये हमारे बारे में, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो तुम्हारी बेइज्जती हो जाएगी ऐसी। और जिस तरीके से Atlas ने बात कही होती है ना, उसको Lily को ना बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि Atlas की आवाज़ ना आज भी ऐसी थी जैसे उसको बहुत ज़्यादा उसको काम डाउन करती हो। अब Lily क्या करती है ना, जर्नल के पन्ने पढ़ती है और ना पढ़ना शुरू करती है और उसमें पढ़ती है कि कुछ सेकंड पहले मैंने जैसे ही दरवाज़ा खोला, जो Atlas था ना उसने पहले दाएँ देखा बाएँ देखा, उसको पता ही नहीं चला कि मैं सामने कुछ हो भी रहा है कुछ। और जब उसने मुझे देखा ना तो मैं रो रही थी। अब जो Atlas था ना उसने उससे पूछा क्या तुम ठीक हो? अब जो Lily थी ना उसने क्या करा, अपनी शर्ट उतारी, अपने ना आंसू पोछे और उसको ना अंदर इन्वाइट करने की जगह वो खुद ही बाहर आ गया। और जो घर की गेट की सीढ़ियाँ होती है ना वहाँ पे ये दोनों बैठ जाते हैं। अब जो Lily ये कहती है मैं ठीक हूँ यार, और मैं कई बार जब बहुत ज़्यादा गुस्सा होती हूँ ना, मैं बहुत ज़्यादा गुस्सा होती हूँ तो मैं रो देती हूँ। अब जो Atlas होता है ना वो क्या करता है, जो Lily के बाल होते हैं ना उसको कानों के पीछे रखता है और जैसे ही वो ये करता है ना, जो Lily है उसको गुस्सा जो उसका आता है ना वो चला जाता है। और फिर Atlas ना अपना हाथ Lily के कंधे पे रखता है और जो Lily है ना वो अपना सर Atlas के कंधों पे रखती है। और Lily को लगता है ना कि पता नहीं क्यों जो Atlas है ना वो बहुत उसके अंदर एक कामिंग इफेक्ट है। जब भी मैं उसके साथ होती हूँ ना तो मैं अपने आप को बहुत ज़्यादा रिलैक्स महसूस कर पाती हूँ। और ये चीज़ बिल्कुल अपोजिट थी मेरे पापा से। अब ये लोग ना बहुत देर तक ऐसे ही बैठे रहते हैं। जो Lily होती है ना उसके बेडरूम की जैसी लाइट जलती है, जो Atlas होता है ना उसके कान में कहता है तुम्हें जाना चाहिए। और ये दोनों ना Lily की मम्मी को देख रहे होते हैं कि उसकी मम्मी ना कमरे में टहल रही होती है। और उस मोमेंट तक ना Lily को ये रियलाइज़ नहीं था कि Atlas मुझे देख भी सकता है। और तब ये Lily को रियलाइज़ होता है ना कि भाई यहाँ से तो बिल्कुल परफेक्ट व्यू आता है मेरे बेडरूम का। और जब Lily अपने घर जाती है ना तो वो यही मन में सोच रही होती है कि भाई जो Atlas था वो उस घर में रहता है, और उसको ये दिमाग में याद करने की कोशिश करती है कि कितनी बार मैं लाइट जला के अपने घर में रहती हूँ, क्योंकि नॉर्मली मैं अपने कमरे में ना टी शर्ट पहन के रहा करती थी। और ये चीज़ बहुत क्रेजी थी एलन, मैं चाहती थी कि उसने मुझे देखा हो। अब जो Atlas था ना ये सुनने के बाद बिल्कुल भी स्माइल नहीं कर रहा होता, वो बस उसको देख रहा होता है। उसकी आंखों में ना बहुत ज़्यादा फीलिंग होती है, उसका असर दिल ना भारी सा हो गया होता है। अब जो Atlas होता है कहता है हम लोग कितने जवान थे यार, और ना बड़े प्यार से बोलता है। अब जो Lily ने कहती है मुझे पता है यार, स्पेशली तुम, क्योंकि तुम उस वक्त बहुत छोटे थे और तुम इन सब चीज़ों के लिए तैयार नहीं थे। अब जो Atlas था ना वो बिल्कुल भी फ़ोन की तरफ नहीं देख रहा होता, वो इधर उधर अपना देख रहा होता है, फ़ोन से नज़र चुरा रहा होता है। और जो मूड था ना वो बिल्कुल शिफ्ट हो चुका था, क्योंकि पहले तो ये लोग बड़ी मजाकिया बात कर रहे थे, रोमांटिक बातें कर रहे थे, बट अब तो यहाँ पे सिचुएशन बिल्कुल ही बदल गई। अब जो Lily है ना वो Atlas से पूछ ही लेती है कि क्या ऐसी चीज़ें जो तुम्हें इतने परेशान कर रही है। अब जो Atlas है ना वो फिर फ़ोन की तरफ देखता है, थोड़ा ना गहरी सांस लेता है और कहता है ना कि आज किसी ने ना फिर से रेस्टोरेंट पे हमला कर दिया। अब जो Lily ये कहती है दोनों रेस्टोरेंट पे? अब जो Atlas है ना वो कहता है हाँ यार ये कुछ दिन पहले स्टार्ट हुआ। अब जो Lily ये कहती है तुम जानते हो कि ये किसने करा या फिर तुम्हें पता है कौन कर सकता है? अब जो Atlas है ना कहता है मुझे नहीं पता यार कौन है ये, जब मैंने सिक्योरिटी को फुटेज को देखा ना तो उसकी जो इमेज थी वो क्लियर नहीं थी और इससे पुलिस को भी कोई हेल्प नहीं मिलने वाली, इसलिए मैंने पुलिस को रिपोर्ट भी नहीं करा। अब जो Lily है कहती है तुमने रिपोर्ट क्यों नहीं करा यार पुलिस को?
अब जो Atlas था ना वो कहता है यार जो भी था ना वो थोड़ा जवान सा बच्चा सा लग रहा था मुझे, और हो सकता है शायद कोई बच्चा ही हो, और मैं इस सिचुएशन में ना पहले रह चुका हूँ, तो मुझे ऐसा लगता है ना कि शायद ये सब कुछ ठीक नहीं होगा, क्योंकि शायद हर किसी के पास Lily ना हो उसकी ज़िंदगी बचाने के लिए। अब जैसे ही वो कहता है ना, जो Lily होती है वो एकदम से हक्का बक्का रह जाती है। उसको ये लगता है ना यार कि Atlas बेचारा कैसा है ये, उसकी दुकान में चोरी हो रही है और वो अपनी सिचुएशन को याद करके ना कंप्लेन भी नहीं कर रहा। और ये चीज़ ना पहली बार नहीं थी जब Atlas ने ये बात बोली थी कि तुमने मेरी जान बचाई है, जबकि मैंने उसकी कोई जान नहीं बचाई, मैं तो बस उससे प्यार करने लगी थी। अब Lily मन में सोचती है ना कि मुझे पता चल गया कि मैं Atlas के साथ प्यार में क्यों हूँ, क्योंकि जो Atlas है ना वो बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेके ना लोगों के प्रति लेके बहुत ज़्यादा एक अच्छी भावना रखता है। अब जो Lily है ना वो कहती है कंसिडरेट Atlas. अब जब ऐसी हल्के से बोलती है ना, जो Atlas होता है कहता है क्या क्या बोला तुमने। अब जो Lily थी ना वो इतनी ज़ोर के तो उसने बोला नहीं होती है और कहती है ना कुछ नहीं कुछ नहीं। अब जो Atlas होता है ना थोड़ा अपना गला साफ करता है, थोड़ा सा आगे झुकता है, कहता है अब अपनी ना वापस जर्नल पे आ जाओ तो। और मैं ना सोचता था कि तुमने उस रात की बात से कई बार अपनी बेडरूम की लाइट जला के क्यों छोड़ दी थी। अब जो Lily है ना वो हंसती है, कहती है ना तुम्हारे पास कोई टीवी वगैरह नहीं थी ना देखने के लिए, मैं चाहती थी कि तुम्हें एटलीस्ट कुछ देखने के लिए तो। अब जो Atlas होता है कहता है Lily तुम्हें पूरा पढ़ना पड़ेगा। अब जो Lily है कहती है नहीं। अब जो Atlas है ना कहता है तुमने मुझे आज क्लोजेट में लॉक करा था यार, अगर तुम जर्नल पढ़ोगी ना तो मुझे ऐसा लगेगा कि शायद चलो तुमने माफ़ी मांगी और मैंने एक्सेप्ट कर ली। अब जो Lily है ना वो कहती है मुझे ऐसा लगा था मैंने तुम्हें ऑफेंड कर दिया। अब जो Atlas है ना वो कहता है हाँ हो सकता है कि ऐसा तुमने कुछ दिन में गलती करी हो, अब मुझे ऐसा फील हो रहा है ना कि तुमने दिन में बहुत बड़ी गलती करी थी और मुझे अब ना निराशा सी महसूस हो रही है। अब जो Lily है ना वो हंसती है। अब जैसी वो हंसती है ना इतने में क्या होता है, जो एमी है ना जो उसकी बेटी होती है वो उसके जगने की आवाज़ आती है, वो रोने लगती है। अब जो Lily होती है वो सोचती है कि भाई कायदे से तो मुझे कॉल कट करके जाना चाहिए था अपनी बेटी के पास, लेकिन जो एमी थी ना वो बस अभी अभी उठी थी और उसको कहती है ना कि एमी उठ गई यार मुझे जाना पड़ेगा, लेकिन हाँ एक डेट तो तुम्हारी रही पक्की। अब जो Atlas होता है कहता है टाइम तो बताओ। अब जो Lily कहती है मेरा संडे को छुट्टी है तो सैटरडे की रात को अच्छा रहेगा। अब जो Atlas होता है कहता है कल सैटरडे है यार और हम लोग ना बहुत आराम आराम से कदम रखेंगे। अब जो Lily है ना कहती है हाँ मुझे पता है, और अगर मैं याद करूँ हमारी फर्स्ट डेट को जैसा मिल रहे हैं तो, तो हम काफ़ी स्लो कदम रख रहे हैं ना, और पूरा एक साल हो चुका है जब हम अपनी पहली डेट पे जाने वाले हैं ना। अब जो Atlas होता है कहता है छः बजे। अब जो Lily है वो कहती है हाँ छः बिल्कुल ठीक है। और जैसे ये कहता है ना, जैसे Lily फ़ोन रखने वाली होती है, जो Atlas होता है ना एकदम से अपनी आंखें बंद करता है, कहता है रुको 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 रुको, कल नहीं यार कल नहीं, कल तो एक इवेंट है मुझे अपने रेस्टोरेंट में होना है, तो कल नहीं संडे चलेगा। अब जो Lily है ना कहती है यार संडे तो एमी के लिए फिक्स है और मैं कोशिश करूँगी कि कोई आ जाए और उसको देखभाल कर ले। अब जो Atlas है कहता है मैं समझ गया यार, अगले संडे कैसा रहेगा। अब जो Lily है ना कहती है हाँ अगले संडे ठीक रहेगा, मुझे थोड़ा टाइम भी मिल जाएगा और मैं कुछ चीज़ें एडजस्ट कर दूँगी ताकि कोई एमी को देख ले और हम लोग चल सकें। अब जो Atlas होता है कहता है ठीक है, फिर डेट डन हो गई हमारी। फिर Atlas कहता है ना आ, इस संडे तुम्हारी छुट्टी है ना, मैं तुम्हें कॉल कर सकता हूँ। अब जो Lily है ना कहती है हाँ हाँ तुम मुझे कॉल कर सकते हो, और कॉल का मतलब कॉल ही होता है ना, क्योंकि मैं Video call के लिए प्रिपेयर नहीं थी इस बार।
अब जो Atlas है ना वो कहता है कि चीज़ के लिए प्रिपेयर नहीं थी, और हाँ यार ये तो बस खाली वैसे मैंने Video call कर दी थी, फ़ोन पे बात करना किसको अच्छा लगता है जब मैं तुम्हें देख सकता हूँ तो। अब जो Atlas था ना वो थोड़ा फ्लर्ट कर रहा था, जो Lily है ना वो थोड़ा उसको हंसती है, कहती है ना गुड नाइट Atlas. अब जो Atlas होता है वो कहता है गुड नाइट Lily. और जो Atlas और Lily थे ना वो एक दूसरे को देख रहे थे फ़ोन में बहुत अच्छे से, और ये चीज़ ना Lily के पेट में ऐसा लगा था उसके पेट में ना बटरफ्लाई चल रही हो, और उसको ना बड़ा अच्छा सा फील हो रहा था। वो क्या करती है, फ़ोन को कट करती है, फ़ोन वहीं पे रखती है और ना अपना चेहरा अपनी तकिए में छुपा लेती है, और उसको ऐसा लगता है ना कि वो आज दोबारा से सोलह साल की हो गई। तो इस नोट पे होती है ये वीडियो ख़त्म, एंड I hope so ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। So thank you and stay connected.